हेलो दोस्तों, तो स्वागत है हमारे आज की इस वीडियो में। और आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं माइंडट्री के शेयर्स के बारे में। ठीक है, तो आज हम इस वीडियो में माइंडट्री का रिव्यू करने वाले हैं। ठीक है, जैसा कि हम इसका रिटर्न्स देखेंगे, ठीक है, प्रॉफिट, नेटवर्थ और इसका रेवेन्यू भी चेक किया जाएगा इस वीडियो में। मतलब टोटली इसका रिव्यू किया जाएगा माइंडट्री लिमिटेड के शेयर्स का। ठीक है, तो बने रहिए हमारे इस वीडियो में शुरू से लेकर लास्ट तक। चलिए हम शुरू करते हैं। ठीक है, वीडियो स्टार्ट करने से पहले मैं आपको थोड़ी सी जानकारी देता हूँ। जो माइंडट्री लिमिटेड है इसकी स्थापना उन्नीस सौ निन्यानवे ईस्वी में हुई थी। ठीक है, तो चलिए अब हम इसके शेयर्स के बारे में बात करते हैं। ठीक है, माइंडट्री लिमिटेड, ठीक है, आप यहाँ पे देख पाएंगे ये IT sector से है। ठीक है, अगर हम इसके एक शेयर का प्राइस देखें अभी करंट में तो आप देख पाएंगे इसके एक शेयर का प्राइस है तीन हज़ार चार सौ तैंतीस रुपये पैंतीस पैसा। ठीक है, आप यहाँ पे क्लियरली देख पाएंगे। ठीक है, माइंडट्री का अगर हम रिटर्न्स के बारे में बात करें तो आप देख पाएंगे इसने वन ईयर में minus seven zero two point six five यानी one six point nine nine percent का रिटर्न्स दिया है, यानी माइनस में रहा है माइंडट्री वन ईयर में। ठीक है, अगर हम फाइव इयर्स का रिटर्न्स देखें तो आप देख पाएंगे माइंडट्री ने फाइव इयर्स में plus two seven three one point three five यानी three eight nine point zero eight percent का रिटर्न्स दिया है फाइव ईयर्स में। ठीक है, अभी तक अगर हम माइंडट्री लिमिटेड का अभी तक का रिटर्न्स देखें तो आप देख पाएंगे माइंडट्री लिमिटेड ने अभी तक जो रिटर्न्स दिया है आप यहाँ पे क्लियरली देख पाएंगे plus three two eight three point six zero यानी two one nine two point seven two percent अभी तक। ठीक है, चलिए हम थोड़ी और जानकारी लेते हैं इसके बारे में। अगर हम देखें तो सात मार्च दो हज़ार सात को माइंडट्री के एक शेयर का प्राइस था एक सौ निन्यानवे रुपये सत्ताईस पैसा। ठीक है, आप यहाँ पे क्लियरली देख पाएंगे। ठीक है, जबकि चार नवंबर दो हज़ार बाईस को माइंडट्री के एक शेयर का प्राइस हो गया तीन हज़ार चार सौ तैंतीस रुपये पैंतीस पैसा, आप यहाँ पे देख पाएंगे। ठीक है, तो आप इससे भी ये अंदाज़ा लगा सकते हैं माइंडट्री के शेयर्स में कितना बढ़ोतरी हुआ है। ठीक है, आप यहाँ पे आसानी से समझ पाएंगे। ठीक है, अब चलिए हम माइंडट्री लिमिटेड का फंडामेंटल देखते हैं। अगर हम फंडामेंटल देखें तो आप देख पाएंगे इसका मार्केट कैप है, यानी इसका मार्केट वैल्यू है छप्पन हज़ार छः सौ आठ करोड़ का। ठीक है, इसका आर ओ ई है three three point seven six percent, P ratio two nine point nine seven, E P S one one four point five eight, P B ratio one zero point three four, dividend one point zero eight percent, industry P two six point six five, book value three four three point eight five, debt equity zero point one one और फेस वैल्यू टेन। ठीक है, आप यहाँ पे क्लियरली देख पाएंगे। ठीक है, अगर हम फंडामेंटल में अगर देखना चाहें तो हमारे लिए दो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट रखता है, मार्केट वैल्यू और डेप्ट टू इक्विटी, ठीक है, आप यहाँ पे क्लियरली देख पाएंगे। ठीक है, अब चलिए हम माइंडट्री लिमिटेड का पिछले पाँच सालों का रेवेन्यू, प्रॉफिट और नेटवर्थ हम चेक करते हैं। ठीक है, हम जो रेवेन्यू, प्रॉफिट और नेटवर्थ चेक करेंगे वो ईयरली करेंगे, क्वार्टरली नहीं। तो ठीक है, चलिए हम शुरू करते हैं। ठीक है, रेवेन्यू, अगर हम रेवेन्यू देखें माइंडट्री लिमिटेड का तो आप देख पाएंगे दो हज़ार अठारह में जो रेवेन्यू था वो था पाँच हज़ार चार सौ तिरसठ करोड़ का, दो हज़ार उन्नीस में सात हज़ार बाईस करोड़ का, दो हज़ार बीस में सात हज़ार सात सौ चौंसठ करोड़ का, दो हज़ार इक्कीस में सात हज़ार नौ सौ अड़सठ करोड़ का, ठीक है, और दो हज़ार बाईस में दस हज़ार पाँच सौ पच्चीस करोड़ का। ठीक है, तो अगर हम रेवेन्यू देखें तो आप देख पाएंगे रेवेन्यू का जो ग्राफ है यहाँ पे डंडा लेख, वो आपका पाँच सालों में बढ़ता ही दिखा है। यहाँ पे आप यहाँ पे क्लियरली देख पाएंगे और समझ पाएंगे। ठीक है, अब चलिए हम प्रॉफिट की बात करते हैं। अगर हम प्रॉफिट देखें माइंडट्री लिमिटेड का तो आप देख पाएंगे दो हज़ार अठारह में जो प्रॉफिट था वो था पाँच सौ सत्तर करोड़ का, दो हज़ार उन्नीस में सात सौ चौवन करोड़ का, दो हज़ार बीस में छः सौ इकतीस करोड़ का, दो हज़ार इक्कीस में एक हज़ार एक सौ दस करोड़ का और दो हज़ार बाईस में एक हज़ार छः सौ तिरपन करोड़ का। ठीक है, तो अगर हम प्रॉफिट देखें तो आप देख पाएंगे दो हज़ार अठारह की तुलना में दो हज़ार उन्नीस में जो प्रॉफिट था माइंडट्री लिमिटेड का वो बढ़ा है। ठीक है, लेकिन दो हज़ार बीस में पुनः घटा, उसके बाद फिर से दो हज़ार इक्कीस और दो हज़ार बाईस में बढ़ा है। ठीक है, आप यहाँ पे क्लियरली देख पाएंगे। ठीक है, अब चलिए हम नेटवर्थ की बात करते हैं। अगर हम माइंडट्री लिमिटेड का नेटवर्थ देखें तो आप देख पाएंगे दो हज़ार अठारह में जो नेटवर्थ था वो था दो हज़ार सात सौ इकतालीस करोड़ का, दो हज़ार उन्नीस में तीन हज़ार तीन सौ छः करोड़ का, दो हज़ार बीस में तीन हज़ार एक सौ सत्तावन करोड़ का, दो हज़ार इक्कीस में चार हज़ार तीन सौ उन्नीस करोड़ का और दो हज़ार बाईस में पाँच हज़ार चार सौ चौवन करोड़ का। ठीक है, अगर हम नेटवर्थ देखें तो आप देख पाएंगे इसका नेटवर्थ लगातार पाँच सालों में बढ़ता ही गया है। ठीक है, आप यहाँ पे क्लियरली देख पाएंगे। ठीक है, तो हमने माइंडट्री लिमिटेड का रेवेन्यू, प्रॉफिट और नेटवर्थ चेक कर लिया है, जिसमें हमने ये देखा है कि इसका पिछले पाँच सालों का रेवेन्यू कैसा है, प्रॉफिट कैसा है और नेटवर्थ कैसा रहा है। ठीक है, तो ये एनालिसिस करने के बाद आप ये समझ गए होंगे कि हमें माइंडट्री लिमिटेड के शेयर्स को बाय करना चाहिए या नहीं करना चाहिए। ठीक है, तो I hope आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा। अगर अच्छा लगा है तो इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो इसे सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलिएगा। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए thank you.